अमस्ते जी आज का वेदिक विचार वेदिक राश की प्रस्तुती मात्र तिश्टह परांग मनहम अथरवेद के आठवे कान के पहले सुक्त के नवम मंत्र से लिया है मात्र तिश्टह परांग मनहम इसकार से मनुष्य तो संसार में मुर्दा दिल होकर के न जी जीवन्त होकर के जीवन्त हमारे जीवन में होना चाहिए हमारे जीवन जीविशा होनी चाहिए जीने के इक्षा होनी चाहिए बंदू हम अपने जीवन के अंदर जीवनत होके नहीं जिते हैं तो याद रखिए हम मुर्दा हैं और जो मुर्दा होता है वह अकड़ जाता है और जो जीवनत होते हैं उनमें नमता आ जाती है इसलिए किसी ने कहा है जिन्दगी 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 जिन यह महत्पुन नहीं है कैसे जी यह महत्पुन वात है धबतें जीवन के अनदर से जीएं किसी से पूछा कैसे जीतो कासां से जीतें अनदर से जीतें तो कुछ लोग ऐसे होते हैं शक्षेवाई क biscay लेकर कि बिना करम कि यही सठ्टे बाजी करते हुए अधाद बिना करम कही दनका संग्रा करते और आराम से जीते वेद इसके लिए बना करता है। आक्शविमाध इबय. महिनत करके पसंद्था के साथ महनत करते हुए जीवन को जीना चाहिए जुआ नहीं खिलना चाहिए रिन लेकर घी पेने वाली जो बात चारवाग की उसको मत अपना ना बंधों याद रखो हम प्रसंद होके जीए जीवन दोके जीए कई बार हम किसी से पूछते हैं कुछ लोग हमेशा कुछ लोग हमेशा अपने दुखों के ही गित गाते हैं कुछ लोग हमेशा अपने दुखों के ही गित गाते हैं होली हो या दिवाली सदा मातम मनाते हैं होली हो या दिवाली सदा मातम ही मनाते हैं दुनिया उनी की रागनी पर जूमती हैं जो जलती चिता पर बैठकर वीना बजाते है जो जलती चिताप बैटकर वीना बजाते हैं इसलिए आओ संसार में आये हो तो जीना सीखो जीना है तो सांसे सीखो इसलिए कहा है कि मस्त रहो मस्त रहो अस्त व्यस्त मत रहो मस्त रहो व्यस्त रहो जो जीवन के अंदर व्यस्त रहता है वह मस्त रहता है मस्त रहना चाहिए व्यस्त रहना चाहिए परस्त व्यस्त नहीं रहना चाहिए हमारा जो मन है वह उदार मना हो कंजूसना दहे उदार मन वाला हो इसलिए का उदार चरिता नाम तुवसु धेव कुटम कम हमारी संसक्रती हमको सिखाती है वोगा संसार हमारा अपना परिवार है प्रसंता के साथ हम सब को अधार मना से सिखाएं कि हम कैसे जीते हैं हम संसार को जीने के लिए कियते हैं इसलिए कहाना जीओ और जीने दो कैसे जीओगे कैसे जीने दोगे जो जीवन में जीवन दोके जीते हैं वही वास्तों में अपने लक्ष को प्राप्त करते हैं उन्नत के पत्व पर चलते रहते हैं इसलिए बुझहे मन वा लेके मत जीओ बुझहा हुआ मन दूसरों को भुजाता है कहते हैं कि हजारों बुझे हुए दीपक एक दीपक को नहीं जला सकता पर एक जला हुआ दीपक हजारों दीपक को जला जिता है इसलिए आओ बंदों हम अपते जीवन के अंदर जीवन्त होके जीएं उधार मना होकर के जीएं एक व्यक्ति बहुत कंजूस था तो कुछ खारा था रोज खारा था तो एक मन चले ने कहा अरे सेड़ जी क्या खारे हो तो सेड़ जी कहते हैं जहर खारा हूँ तो उसने कहा कि सेड़ जी मुझे भी सोरा जहर दे दो कहने कतात पर यह निकलता है कि जिस व्यक्ति के जीवन में उधार मनानी होता है अदो कंजूसी पन होता है वह दुखी रहता है और इसलिए काना की धन की तीन गती होती है या तो दान कर लो या भोग कर लो और नहीं तो वह नास हो जाता है इसलिए आओ बंदों आप सुन रहे थे आज का वैदिक विचार हम अपने जीवन के अंदर जीवन थोके जीएं मुर्दा दिल नहों हमारा जो जीवन है वो जिन्दा दिल होकर के जीए और हम मस्त रहें अस्त व्यस्त नह रहें व्यस्त रहें इसी प्रकार से आप वैदिक विचारों को वैदिक सुक्तियों को अपने जीवन के उन्नति के पत पर ले जाने वाले वैदिक मंत्रों को सुनने के लिए वैदिक राष्ट यूट्यूब टेनलों का सब्सक्राइब करिए लाइक करिए सेर करिए ओम शान्ति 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 ह कर दोए, मेश हम ऎावर हुई Бог त cái अ सकता है